हेलो फ्रेंट्स वेल्कुम बैक तो दी यूट्यूब चैनल ओनली वेल तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में यूस्टी आइनर के अनलाइस हम करेंगे और जैसे कि मैंने बताया था यह यहां पर जो स्वालिडेशन हो रहा है अगर यह अपने इस वाले हाई को ब्रेक करता है जो की यहां पर देखे जो की है इसके बाद यह कंफर्म हो जाएगा कि यह सिमेट्रिकल ट्राइंगल पैटन का ब्रेक आउट यहां पर हुआ है तो काफी बढ़िया मोमेंट आल्रेडी यहां पर यहां पर रिवर्स कर गई और उसके बाद यहां पर काफी अच्छी मोमेंट देखने को मिली है तो एट प्रेजन जो स्ट्रक्चर बन रहा है यहां पर जो पॉसिबल्टी हो सकती है या तो यह डाउनफॉल करते हुए यहां पर ट्रेंड लाइन तक आ सकता है यहां से फिर बनेड क्रें करें दो टीन 2-3-4 दिन अपने हाई को प्रेट करेंगा तब भी यहां पे ऐफास्त मोमेंटम अप्साइड में देखने को मिल जाएगा अब स्टॉप-loss की बात करें तो अब स्टॉप-लoss किसका काफी यहां पे नीचे है क्योंकि यहां पे हम डिसाइड नही कर सकते हैं और based on your analysis ही आप इसमें कोई decision लीजे जो मेरी opinion थी मैंने आपके साथ share यहाँ पे कर दी है अभी जो इसमें fresh position की बात करें तो fresh position अभी बनाना समझदारी नहीं होगा क्योंकि already यहाँ पे काफी बड़िया momentum यह दे चुका है fresh position मनानी है तो अगर यह इस friend line के आसपास इसे retest करने के लिए आता है तो यहाँ पे सोचा जा सकता है based on price action देखते हुए कि यहाँ पे reversal ले रहा है तो उसी candle का यहाँ पे stop loss low का stop loss लेते हुए एक buy side के position again initiate की जा सकती है इस level पे अभी कोई भी फ्रेश पोजिशन बनाना रिस्की हो सकता है तो friends यह थी usd आयनर में analysis तो friends वीडियो अच्छी लगते हो तो like और share जरूर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को भी subscribe कर ले तो friends मिलते हैं next video में